तो आज हम start करेंगे वाच के प्रियोग क्या होते हैं क्योंकि कभी कभार दोस्तों पेपर में हिंदी के पेपर में कभी यह नहीं कभी कभी हो सकता है कि यह ना पूछा जाए कि वाच के भेद बताइए या आपको एक sentence दे दिया जाओ उसमें पूछने कौन सा वाच है आपसे पूछ दिया जाए कि कईभी कभी पूछ दिया जाता है कि यहां पर कौन से वाच्च का प्रियोग हुआ है या वाच्च के प्रियोग कैसे कौन होते हैं किस प्रकार होते हैं तो दोस्तों आज मैं आपको पूरा वाच्च के प्रियोग को लियर कर दूँगा कि कैसे होते हैं यह चोटा सा वीडियो बनेगा दोस्तों आप बिल्कुल परिशान मत होगे और वाच्च के बारे में फर्स्ट वीडियो मेरा और यह सेकेंड वीडियो दोनों ही आप देखेंगे तो कोई भी कुश्चन आपसे वाच्च का पूछेगा एक्जाम में पूछा जाएगा तो आप एंड तक बने रही है मेरे सार और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर पसंद आता है तो लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरू करके बताएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा और आपको क्या-क्या समझ आया तो चलिए आप शुरू कर क्रिया के लिंग वचन और पुरुस के अध्यान को हम लोग वाच्य का प्रियोग कहते हैं हमें क्रिया का लिंग वचन और पुरुस लिंग या फिर वचन या फिर पुरुस इन तीन चीज़ों को देखना है और हम समझ जाएंगे यहाँ पे कौन सा वाच्य का प्रियोग हो तो option दे दी जाएगा एक, दो, तीन या चार तो आपको सही answer वहाँ देना होगा बच्चो तीन प्रकार के क्योंकि कभी exam में पूछा जाया और तो आपको नहीं पता होगा तो आप निश्चित गलत करके आएंगे तो तीन प्रकार के वाच्च प्रियोग होते हैं अब कौन-क क्या होता है सेकंड होता है कर्मनी प्रियोग जैसे कर्म वाच्च था वैसे ही सेकंड वाच्च का प्रियोग है कर्मनी प्रियोग और तीसरा वाच्च प्रियोग होता है भावे प्रियोग कौन सा होता है दोस्तों भावे प्रियोग अब इनको समझना बहुत ही असान है आता है कि करतरी प्रियोग क्या होता है करतरी प्रियोग क्या होगा दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं वाक्य में क्रिया के लिंग वचन क्रिया के लिंग वचन या पुरुस लिंग वचन या पुरुस करता की लिंग वचन या पुरुस के अनुसार बदले हैं ध्यान समझ क्रिया के लिंग या फिर वचन या फिर पुरुस करता के फिर से बता देता हूँ क्रिया के लिंग वचन या पुरुस के साथ बदलें के हिसाब से बदलें तब तो वहाँ पे करतरी प्रियोग होगा अब कैसे होगा आप साहर एक्जामपल देखेंगे तो और अच्छे समझेंगे चलिए फर्स्ट एक्जामपल मैं बतातूँ आपको एक्जामपल में लिखा है पहला उधारन राम खाना खाता है आप ध्यान से रेखिएगा क्रिया क्या है? क्रिया कैसी है? पुलिंग कैसी है? पुलिंग करता क्या है? करता कैसा है? वो भी पुलिंग करता राम पुलिंग क्रिया खाता पुलिंग क्रिया एक वचन करता भी एक वचन समझ में आ रहा है आपको क्रिया को देखेंगे ये पुलिंग है और एक वचन है करता भी देखेंगे आप ये राम पुलिंग है और एक वचन है जब क्रिया करता के हिसाब से चल रही है जो क्रिया का लिंग वचन और पुरोस है वही करता का लिंग बचन और पुरस है तो ये प्रियोग यहां पे कौन सा वाच्छी का प्रियोग होगा यहां पे करतरी प्रियोग होगा दूसरा example देखें, यह तो और अच्छा है, interesting है, कि कमला घर जाती है, अब देखिए, क्रिया देखिए यहापे, जाती है, यहाँ पे आपको यह, कौन सा यहाँ पे link दिख रहा है, इस्त्री link, कौन सा है बच्चों, इस्त्री link, बच्चों आप ध्यान से समझेगा, जाती जा क्या बोलेंगे, कि यह भी इस्त्री link है, किक, अब क्रिया इस्त्री link, और कर्ता भी इस्त्री link, तो जब दोनों match कर रहे हैं, तो आपका यह कौन सा है, यहाँ पे प्रियोग है, कर्तरी प्रियोग, आप यहाँ गौर से देखना, मैं इन सब को हटा देता हूँ, आप कोनी कहते कि यह घर बहुत बड़ी है, ठीक, तो हम घर को प्लिंग में काउंट कर सकते हैं, तो घर अगर प्लिंग है, कर्ता अपना इस्त्री link है, और क्रिया कैसी है, क्रिया भी तो देख लीजिए, क्रिया अपनी इस्त्री link है, इस्त्री link, इस्त्री link, और यह घर क्या है तो आपको मैंने बताया था कि क्रिया करता के हिसाब से अगर हो क्रिया का लिंग बचन पुरुस करता के लिंग बचन पुरुस से और मिलता हो तो यहाँ पे कौन सा प्रियोग होगा बच्चों यहाँ पे होगा करतरी प्रियोग तो अब हम लोग तीसरे sentence को देखें तो चलिए बच्चों हम लोग अब 3D example देखते हैं 3D example क्या लिखा हुआ है जल्दी से देखेंगे 3D example में लिखा हुआ है कि लड़किया पुस्तकें पढ़ेंगी ठीक ये रहा आपका 3D example अब यहाँ पर आप देखिए बहुवचन और करता भी कैसा है लड़कियां लिखिए कोई लड़की की बात तो नहीं हो रही है लड़की नहीं है या लड़किया है ये भी है आपका बहुवचन चीक तो देखिए क्रिया इस्त्रीलिंग बहुवचन करता इस्त्रीलिंग बहुवचन तो क्रिया किसके से चलती है यानि क्रिया का लिंग वचन या पुरुस करता के लिंग वचन या पुरुस से मिलता है तो यहां कौन सा प्रियोग होगा तो आप देखते ही ठोक देंगे कि यहां पे करतरी प्रियोग होगा ठीक है तो आपको यह तीन एक्जांपिल से मुझे लगता है करतरी प् लिए आप इनको बहुत ध्यान से पढ़िए, बहुत सिंपल हैं, बड़ जब एक यह दो नम्बर के कोश्चन इन से फस्ते हैं ना बच्चों, तो आप लोग गलत करके आ जाते हैं, तो आप लोग वाच्ची के प्रियोग पढ़ने के बाद पहला वाच्च और वाच्च के प चीक? अब हम लोग कर्मनी प्रियो को बढ़ेंगे जैसे करतर ही अगर आपको समझ में आ गया होगा, तो कर्मनी और ईजिली समझ में आ जाएगा, आजानी समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसमें करता की जगा करम आ जाता है इसमें लिखा हुआ है कि क्रिया के लिंग वचन या पुरुस किसके क्रिया के क्रिया के लिंग वचन या पुरुस के अंसार बदलें मतलब क्रिया का जो लिंग वचन या पुरुस होगा वो कर्म के लिंग वचन या पुरुस से मिलता होगा निश्चित है कर्ता से नहीं क्रिया के क्रिया का जो लिंग्वचन पुरुष है वो कर्ता से नहीं कर्म के लिंग्वचन पुरुष से मिलेगा तो चलिए जल्दी से एक्जामपल देखते हैं यानि इसमें कर्म प्रधान होगा हमारा चलिए, एक्जाम्पल में लिखा है सौरब ने पुस्तक लिखी ठीक है बच्चों, अब आप लोग यहां क्रिया देखें क्या है, लिखी क्रिया कैसी है इस्त्रीलिंग, एस बना दिया, मैंने इस्त्रीलिंग को ठीक है, अब यहां पे आप कर्म ना देखके, आप सीधे देखें कर्ता, कर्ता लिखा है सौरब, जो की है एक पुलिंग पुलिंग को मैंने पी बना दिया, ठीक तो यहां क्रिया आपके कर्ता के हिसाब से तो नहीं आ रही, फिर केस हिसाब से आ रही है क्रिया थी इस्त्रीलिंग अब आप कर्म पे देखें कर्म है पुस्तक पुस्तक भी हमारा है इस्त्रीलिंग क्रिया था लिखी जो लिखा था ये इस्त्रीलिंग के साथ साथ एक वचन भी था और कर्म जो है वो इस्त्रीलिंग के साथ एक वचन है तो यहाँ हम क्या बोलेंगे कि जो लिखी आया था वो पुस्तक के हिसाब से आया था यानि लिखी था क्रिया पुस्तक थी कर्म तो हमारा यहाँ पे क्रिया स्त्रीलेंग एक वचन और कर्म भी स्त्रीलेंग एक वचन था चलिए अब तो यहां पर वाच का कौन सा प्रियोग होगा लागू बेटा कर्मनी प्रियोग हम लोग सेकंड वाला देखते हैं एक्जाम्पल यहां पर लिखा है गौरव ने कई पत्र लिखे ठीक है अब गौरव ने कई पत्र लिखे इसका मतलब है सबसे पहले यहां क्रिया देखिए आप क्या लिखा है लिखे और लिखे कैसा है जल्दी से दोस्तों बताईए लिखे कैसा है बहु वचन कैसा है बहु वचन अब यहां कर्ता को देख लो मैं साथ साथ आपको यहां पर दिखवाता भी जाओंगा कि करतरी प्रयोग हो सकता है या नहीं हो सकता अब आप यहां पर क्रिया देखिए लिखे जो की बहुवचन करता देखिए गौरव जो की है आपका एक वचन ठीक है पुलिंग भी है और एक वचन भी है अब तो यह करतरी तो हो नहीं सकता अब इसको कर्मनी के हिसाब से हम चेक क होगा कि ये बहुवचन है, छीक है तो यहाँ कुरीया भी बहुवचन कर्म भी बहुवचन, तो यहाँ कौनसा बाच्चे-प्रियोग होगा पिटा, कर्मणी प्रियोग, छीक है अब जल्दी से तीसरा एक्जाम्पल देख लेते हैं, सीला ने पत्र लिखा अब गौर्ट से आओ क्रिया लिखा है लिखा जो की है पुलिंग एक वचन ठीक है अब यहाँ पे देखिए आप पत्र कर्म जो पत्र है वो क्या है वो भी है पुलिंग और एक वचन ठीक और यहाँ पे करता को देख लीजिए सीला जो की यहाँ सीधे सीधे हो रही है इस्त्रीलिंग ठीक तो आप क्या बोलेंगे देखिए क्रिया है लिखा जो की थी पुलिंग एक बचन कर्म है पत्र वो भी पुलिंग एक बचन और करता है सीला जो की है इस्त्रीलिंग इसका हम बचन से क्या लेने दा है इस्त्री लिंग एक बच्चन भी हो जाता इस्त्री लिंग के साथ सीला जो है इस्त्री लिंग और एक बच्चन दोनों होता तब भी वो करतरी प्रियोग तो हो नहीं सकता है सेंटेंस में क्योंकि हमारी इस वाके में जो क्रिया है लिखा वो किसके हिसाब से आ रही है पत्र क कर्म के हसाब से पुलिंग पुलिंग ये दोनों क्या हो रहे हैं पुलिंग पुलिंग ठीक है अब चलिए चौथा वाला एक example और देख लें साहद आपको कर्मनी प्रयोग पूरा ही समझ में आ जाएगा अब फिर से वही है example में हमारा मोहन ने मिठाई-खाई तो यहां खाई इस त्रीलिंग मिठाई वचन देखने की भी ज़रूरत नहीं मोहन यानि कर्ता पुलिंग तो यहां पर क्रिया कर्म के हसाब से आई है ना की कर्ता के हसाब से ठीक है तो यहां भी वाच में कर्मनी प्रियोग होगा तो आपको अगर कर्तरी और कर्मनी प्रियोग समझ में आ गए होंगे चलो मैं दो मुनेर में समझा देता हूँ यहीं से आप समझ दो कर्तरी प्रियोग क्या होता है जब वाक में क्रिया के लिंग वचन या पुरुस कर्ता के हिसाब से आए तो होगा क कर्मानी क्या होगा क्रिया के लिंग वचन या पुरुस कर्म के लिंग वचन या पुरुस के हिसाब से हैं कर्मानी प्रियोग बट थर्ड वाला जो है हमारा भावे प्रियोग भावे प्रियोग क्या है यह देखिए यहां पर गलत लिखा हुआ है यहां पर होना चाहिए था ठीक है ये वाला हो जाता है सीरे सीरे भावे तो भावे में क्या होता है यहां पे क्रिया के लिंग वचन या पुरुस करता या कर्म के हिसाब से नहीं होते हैं करता या कर्म के हिसाब से नहीं होते हैं फिर किसके हिसाब से होते हैं बच्छों चलिए दोस्तों एक वार फिर से भावे प्रियोग पढ़ लेते हैं कैसे होता है बहुत सिंपल है तो भावे प्रियोग में क्या होता है क्रिया के लिंग वचन या पुरुस करता के और कर्म के लिंग वचन या पुरुस के हिसाब से नहीं होता है ठीक है यहां कुछ अलगी काम चलता है बहुत सिंपल है आप स कैसे होते हैं सीधे सीधे आपको बता देता हूँ क्रिया के लिंग वचन या पुरुस एक वचन होते हैं पुलिंग होते हैं और अन्य पुरुस होते हैं चीक है यहां वचन लिंग और पुरुस तीनों जो हैं क्रिया के वो एक वचन होंगे पुलिंग होंगे और अन्य पुर यह एक वचन, पुलिंग, lace होगे. चलिए, अब हम दो पहले एक जाम्पल पढ़ते हैं. फर्स्त वाला अनीता ने बेल को सीचा. अब अनीता, देख लो सबसे पहले हम दो क्रिया देखते हैं. क्रिया क्या है? एक वचन ठीक. अनीता कैसा है? इस्त्रीलिंग एस लिख देता हूँ मैं बेल इस्त्रीलिंग सीचा जो क्रिया है वो है आपका पुलिंग ठीक है फिर से देखो अगर आप यह एक्जामपल अच्छे समझ गए बिटा एक्जामपल ही होते हैं बिटापिक को समझने का सबसे अच्छा तरीका अगर आप एक्जामपल समझ गए तो सब कुछ समझ गए यहाँ एक्जामपल क्या था अनीता ने बेल को सीचा फिर से मैं पढ़ा दे रहा हूँ आप कंफ्यूज मत होईएगा क्रिया लिखिये सीचा जो की है आपकी पुलिंग एक वचन तो ही सब को बता है और पुलिंग भी है बेल जो की कर्म है वो है इस्त्रीलिंग अनीता जो करता है वो भी है इस्त्रीलिंग अब देखो यहाँ पे क्रिया जो है वो पुलिंग है ना तो ये कर्म से मिल रही है ना ही ये कर्ता से मिल रही है जो कि मैंने आपको बताया था कि क्रिया के लिंग वचन पुरूस के कैसे होते हैं वो एक वचन होते हैं पुलिंग होते हैं और अन्य पुरूस होते हैं तो यहाँ पर यह कैसा है आपका pulling भी है सीचा यानि क्रिया आपकी pulling भी है और एक वचन भी है और जबकि करता और कर्म दोनों ही इस त्री लिंग थे second example भी समझ लीजिए क्या लिखा हुआ है कि लड़कों ने पत्रों को देखा अब मैंने आपके लिए यहाँ पहले से लिख रखा है लड़कों ने पत्रों को देखा क्रिया है देखा जो की है एक वचन कर्म पत्रों जो की है बहु वचन करता है लड़कों ये भी है बहु है लेकिन क्रिया हाज किसी है एक फbabचन तो यहाँ पर कौन सा प्रियोग होगा वाज का जल्दी से ठोक दो बच्चों आंसर देखते हैं क्या ठोक हो गया भावेश प्रियोग घाव प्रियोग ओके लास्ट वाला क्या एक्जाम पहले जल्दी से उसको भी हम लोग गौर से देखेंगे लास्ट में लिखा है लड़कियों ने पुस्तकों को पढ़ा है अब क्रिया कर्म करता क्रिया कैसी होनी चाहिए थी एक वचन जो की है कर्म कैसा है बहुवचन ये लिखा हुआ है और करता कैसा है ये भी है बहुवचन ये लिखा है क्रिया कैसी है ना तो ये कर्म के हिसाब से आ रही ना ही आपकी करता के हिसाब से आ रही तो जब वाक्य में क्रिया ना ही कर्म के हिसाब से आए ना ही करता के हिसाब से आए पुरुस ठीक है वो बहुवचन नहीं हो सकती गभी क्रिया इस्त्री लिंग नहीं हो सकती ठीक है और अगर जब ऐसा होगा वाच में तो हम उसको क्या बोलेंगे वाच में कौन सा प्रियोग है भावे प्रियोग इसको मैं सही से लिखी देता हूँ बच्चों वरना आप वाच के प्रियोग आज मैंने स्टार्ट किया था अगर आपको बच्चों ये वीडियो समझ आया है आपको कुछ भी यहां समझ आया है पसंद आया हो इस वीडियो में तो आप जरूर इसको लाइक करिएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी रिवियू दीजिए अपने औ और अपने दोस्तों को भी समझाईए क्योंकि अगर वाच के प्रियोग और वाच जो पहले मैंने पढ़ाया था वाच कैसे होते हैं कितने प्रकार के होते हैं उनके क्या भेद होते हैं वाच के प्रियोग क्या होते हैं वाच प्रियोग के अधार पर कितने प्रकार का होता ह तीन प्रकार का होता है जैसे मैं तक मैंने बताया था सामने लिखा भी हुआ है और वाग के दे देंगे उसमें पूछ देंगे कौन सा वाच्च है यहाँ पर वाच्च का कौन सा प्रयोग है तो I think आप देखते ही आप दोनों वीडियो को देखके फर्स पार और सेकंड पार कि आप समझ जाएंगे ठीके बच्चों तो अब मैं अगला जो टॉपिक लेके आऊंगा I think तो वह आपके लिए लिंग वाला लेके आऊंगा कि कौन सा इस्त्री लिंग और पुल लिंग दोनों को आप देखते ही चुटकियों में कैसे सॉल्व करते हैं कैसे पकड़ेंगे कि यहां पे यह सब्द इस्तरी लिंग में है या पुल लिंग माला है बहुत अच्छी ट्रिक्स के साथ मैं आपको पढ़ा दूगा तब तक के लिए अब आप इस वीडियो के साथ बने रहिए और सब्सक्राइब जरू करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करना ना भू है तो मैं आपका दोस्त आपका टीचर प्रतीक दुवेदी अब आपसे विदा लेता हूं नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं तब तक के लिए गुडबाय बच्चो